हेलो स्टूडेंट्स, तो चलिए शुरू करते हैं हम लोग मोशन का हम अपना नेक्स्ट लेक्चर, ठीक है। आज के इस लेक्चर में हम लोग कोई टॉपिक नहीं पढ़ेंगे। हम लोग जो पिछली क्लास में जो equation of motion पढ़ा था हमने, ठीक है, तीन equation of motion पढ़ा था हमने और इसके अलावा दो और इक्वेशन देखे थे हमने, ठीक है। तो उनका एप्लीकेशन सीखेंगे कि कैसे प्रॉब्लम्स को सॉल्व करेंगे, कि जैसे मान लो कोई क्वेश्चन दिया हुआ है तो कैसे equation of motion जो था वो अप्लाई करेंगे हम लोग, ठीक है। तो कुछ यहाँ पे हम लोगों को देखना है कि तीन equation of motion हमारे पास क्या थे। एक था v बराबर u plus A T, second equation of motion क्या था, s बराबर u t plus half A T square, और तीसरा इक्वेशन था v square equals to U square plus two A S. यहाँ पे u क्या होता था हमारे पास, इनिशियल वेलोसिटी, ठीक है। इनिशियल वेलोसिटी मतलब कि जिस वेलोसिटी से पार्टिकल अपना मोशन स्टार्ट कर रहा है, ठीक है। जब से मोशन स्टार्ट कब से मानेंगे, जिस समय हमने ऑब्जेक्ट का मोशन ऑब्जर्व करना शुरू किया, ठीक है, उसको t equals to zero भी लेंगे हम लोग, ठीक है। जैसे मान लो सपोज ये बोला जाए कि एक ऑब्जेक्ट 20 मीटर पर सेकेंड से मूव कर रहा है, ठीक है, तो ये हमारा t equals to zero होगा और ये कौन सा होगा, इनिशियल वेलोसिटी किसके बराबर, तो 20 मीटर पर सेकेंड होगा, ठीक है। इनिशियल वेलोसिटी को हम लोग किससे डिनोट करते हैं, u से। इसका मतलब क्या हुआ कि जिस वेलोसिटी से पार्टिकल अपना मोशन स्टार्ट करता है, ठीक है। इसके बारे में एक पॉइंट हमें ध्यान रखना है कि बॉडी अगर रेस्ट से स्टार्ट कर रहा है, कि बॉडी स्टार्ट्स फ्रॉम रेस्ट, ठीक है, अगर बॉडी जो हो रेस्ट से स्टार्ट कर रहा है मतलब उसकी इनिशियल वेलोसिटी हम लोग क्या लेंगे, जीरो, ठीक है। अगर बॉडी स्टार्ट कर रहा है रेस्ट से तो उसकी इनिशियल वेलोसिटी हमें क्या लेनी है, जीरो, ठीक है। v क्या है हमारा कि किसी भी पर्टिकुलर टाइम पे वेलोसिटी, यानी टी टाइम पे वेलोसिटी, ठीक है, फाइनल वेलोसिटी एक तरीके से बोल सकते हैं, ठीक है। ए क्या है हमारा, एक्सेलरेशन, ठीक है। तो ये एक्सेलरेशन जैसे मान लो अगर स्पीड इंक्रीज कर रही है, अगर वेलोसिटी क्या हो रहा है, इंक्रीज हो रहा है, तो वो एक्सेलरेशन क्या लेंगे, पॉजिटिव, ठीक है। If velocity increases, ठीक है, वेलोसिटी इंक्रीजेज तो एक्सेलरेशन क्या लेंगे हम लोग, इंक्रीजेज, तो एक्सेलरेशन पॉजिटिव लेंगे। और कुछ क्वेश्चन में ऐसा आएगा कि हम लोग ब्रेक अप्लाई करने की बात करेंगे कि हाँ एक कार है जो 30 मीटर पर सेकंड से मूव कर रहा है, सडनली ब्रेक अप्लाई किया, तो जब आप ब्रेक अप्लाई करोगे, ठीक है, तो उस समय एक्सेलरेशन क्या होगा, नेगेटिव, क्योंकि वेलोसिटी क्या हो रही है, डिक्रीज हो रही है। तो ब्रेक अप्लाई करने का मतलब ही होता है कि आप जिस डायरेक्शन में मूव कर रहे हो उसके अपोजिट डायरेक्शन में एक्सेलरेशन होगा, ठीक है। हमने देखा था कि अगर ऑब्जेक्ट की वेलोसिटी और एक्सेलरेशन अपोजिट डायरेक्शन में हो तो वेलोसिटी क्या होगी, डिक्रीज होगी, और वही एक्सेलरेशन को क्या लेते हैं, रिटार्डेशन, ठीक है। तो if brake applied, किसी भी क्वेश्चन में अगर लिखा हुआ है कि ब्रेक ठीक है, ब्रेक्स आर अप्लाइड, ठीक है, अगर ब्रेक जो है वो अप्लाई किया अपन ने, ठीक है, या फिर तो अगर ब्रेक, ब्रेक अप्लाई किया तो ऑब्वियसली क्या होगा, वेलोसिटी डिक्रीज कर रहा है, ठीक है। कभी-कभी ऐसा होगा कि वेलोसिटी डिक्रीज हो रहा है तो एक्सेलरेशन क्या लिखेंगे, नेगेटिव, क्या लेंगे यहाँ पे, नेगेटिव। एक और चीज हमें ध्यान रखना है कि जब भी वन डायमेंशनल मोशन को डील करेंगे तो किसी एक डायरेक्शन को हमें पॉजिटिव लेना है, दूसरे डायरेक्शन को नेगेटिव लेना है, ठीक है। यानी जैसे मान लो सपोज हमने इस डायरेक्शन को पॉजिटिव लिया और अपोजिट डायरेक्शन को नेगेटिव ले लिया, ठीक है। किसी एक डायरेक्शन को पॉजिटिव लेना है, दूसरे को नेगेटिव। अगर ये नेगेटिव वैल्यू आ रही है इसका मतलब क्या होगा कि जो भी क्वांटिटी उसका डायरेक्शन पीछे की तरफ है और जो अगर पॉजिटिव आ रही है उसका डायरेक्शन राइट साइड में, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन, ठीक है। फर्स्ट क्वेश्चन में क्या है, ये क्वेश्चन जो भी मैं बोल रहा हूँ एक बार आप ध्यान से सुनना, ठीक है। बाकी उसके बाद हम लोग देखते हैं कि कैसे प्रोसीड करेंगे, कैसे कौन सा इक्वेशन अप्लाई करेंगे, ये कैसे डिसाइड करते हैं, सारी चीज़ें हम लोग यहाँ सीखेंगे। तो एक ऑब्जेक्ट है जो कि 20 मीटर पर सेकेंड की रफ्तार से जा रहा है, ठीक है। सडनली इस पे एक फोर्स लगने लगा और ये फोर्स जो है क्या कर रहा है कि इसमें एक्सेलरेशन प्रोड्यूस कर रहा है 4 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर का, ठीक है। अब हमें ये पूछा जा रहा है कि t equals to 10 second के बाद इसकी पहला, ये पहला पार्ट है कि वेलोसिटी बता दो। T equals to 10 second के बाद क्या पूछा जा रहा है, वेलोसिटी की वैल्यू बतानी है कि अगर ऐसे ही मूव करता रहा तो 10 सेकेंड के बाद वेलोसिटी निकालनी है और 10 सेकेंड में डिस्प्लेसमेंट कैलकुलेट करना है, ठीक है। वैसे ये आसान, काफ़ी आसान क्वेश्चन है, फिर भी एक बार देखते हैं, धीरे धीरे हम लोग अपना क्वेश्चन का लेवल इंक्रीज करेंगे, ठीक है। पहले जब भी अगर आपको क्वेश्चन दिया हुआ है, सबसे पहले आप ये काम करोगे कि जितने भी डेटा दिए हुए हैं आप वो सारे डेटा को पहले लिखोगे। क्वेश्चन ध्यान से पढ़ने के बाद सारे डेटा जो भी दिए हुए हैं आपको पहले वो प्रॉपरली लिख लेंगे। उससे फ़ायदा क्या होता है कि हमें ये तीनों इक्वेशन में क्या-क्या किस इक्वेशन में दिया हुआ है और क्या कैलकुलेट करना है तो वो हमें पता चल जाता है, ठीक है। तो चलो यहाँ से इसका सॉल्यूशन देखते हैं कि सबसे पहले क्या दिया हुआ है हमें कि एक ऑब्जेक्ट जो है वो 20 मीटर पर सेकेंड से मूव कर रहा है, ठीक है। यानी वो कैसी वेलोसिटी है, इनिशियल वेलोसिटी क्या दे रखा है, इनिशियल वेलोसिटी। हम लोग ये मान के चलते हैं कि इस डायरेक्शन में इस डायरेक्शन को पॉजिटिव और इस डायरेक्शन को नेगेटिव। आप ये अगर पॉजिटिव नेगेटिव लेके चलोगे तो कोई कंफ्यूजन किसी तरह का नहीं होगा, ठीक है। तो हमने क्या माना कि ये ऑब्जेक्ट है जो कि कितनी वेलोसिटी से जा रहा है, 20 मीटर पर सेकेंड से। ये क्या होगा हमारा, इनिशियल वेलोसिटी होगा और इस डायरेक्शन में है तो क्या लिखा हमने, 20 metre per second plus 20 metre per second, ठीक है।
T T equals to ten second के बाद मान लिया कि वेलोसिटी किधर की तरफ v है, ठीक है, हमें वो निकालना है, जो कैलकुलेट करना है उसके साइन के बारे में नहीं सोचना है, ठीक है। ये कब की बात है, ये t equals to ten second पे। अब एक बात देखो कि जिस समय हमने इस मोशन को ऑब्जर्व करना शुरू किया है, इसको हम लोग लेते हैं t equals to zero, हमारा वो स्टार्टिंग टाइम होता है, ठीक है। तो और एक्सेलरेशन कितना है, four metre per second square, वो किस डायरेक्शन में, इसी डायरेक्शन में, ठीक है। तो एक्सेलरेशन दिया हुआ है हमें कि a equals to four metre per second square. Time interval, ये एक बात ध्यान रखना, ये जो भी इक्वेशन है उन सब में हमारा क्या है, ये टाइम इंटरवल है, टी जो भी है वो क्या है, टाइम इंटरवल है, ठीक है। तो टाइम इंटरवल कितना, तो जीरो से टेन सेकेंड, तो टाइम इंटरवल कितना, टेन सेकेंड के बराबर, ठीक है। अब हमें क्या कैलकुलेट करना है, वेलोसिटी। फर्स्ट पार्ट में क्या कैलकुलेट करना है, वेलोसिटी। अब एक बात देखो, वेलोसिटी नहीं है, ये मतलब फाइनल वेलोसिटी कैलकुलेट करना है, ठीक है। तो अब एक बात देखो कि u दिया हुआ है, a दिया हुआ है, t दिया हुआ है और v निकालना है। देख लेते हैं, u दिया हुआ है, a दिया हुआ है, t दिया हुआ है, v निकालना है। पहला इक्वेशन सीधा ही, ये लिखने से फायदा यही होता है हमारा कि क्या कैलकुलेट करना है और कौन सा इक्वेशन अप्लाई करें वो प्रॉपरली क्लियर हो जाता है। तो अप्लाई करते हैं क्या, from first equation of motion, from first equation of motion, first equation of motion से अगर देखें तो v बराबर u plus ए टी। बस अब कुछ नहीं करना, साइन के साथ हमने वैल्यू लिख ली, सबकी वैल्यू एक एक करके पुट कर देनी है। तो क्या आएगा, u की वैल्यू 20, एक्सेलरेशन प्लस फोर तो प्लस फोर और टाइम तो 10, कितना हो जाएगा 20 प्लस 40 किसके बराबर, 60 मीटर पर सेकेंड। तो 10 सेकेंड के बाद उस पर्सन की वेलोसिटी कितनी होगी, 60 मीटर पर सेकेंड, ठीक है। सेकेंड पार्ट देखते हैं, बी पार्ट कैसे कैलकुलेट करेंगे। तो बी पार्ट में हमें क्या कैलकुलेट करना है, डिस्प्लेसमेंट, यानी निकालना क्या है, एस, ठीक है। अब दिया क्या है, यू ए टी, और चाहो तो ये वी भी बोल सकते हैं। तो एक बात देख, यू दिया है, ए दिया है, टी दिया है, डिस्प्लेसमेंट निकालना है, तो चाहो तो सेकंड इक्वेशन अप्लाई कर सकते हैं। दूसरा हमने देखा कि डिस्प्लेसमेंट इस थर्ड इक्वेशन में भी है, ठीक है। तो v दिया है, u दिया हुआ है, a दिया हुआ है, तो ये थर्ड इक्वेशन का भी यूज करके हम लोग s निकाल सकते हैं। तो मान लो हम लोग सेकंड इक्वेशन अप्लाई करते हैं, तो from second equation of motion, second equation of motion, ठीक है, क्या हो जाएगा, s बराबर u t plus half a t square, ठीक है। अब कुछ नहीं करना, वैल्यू पुट करो, कितना हो जाएगा, तो 20 इंटू टाइम इंटरवल कितना, 10 plus one by two into acceleration कितना, 4 और टाइम की वैल्यू टेन का स्क्वायर मैं डायरेक्ट यहाँ हंड्रेड लिख रहा हूँ, ठीक है। यहाँ से सॉल्व करोगे कितना आएगा, 200 प्लस 200 कितना हो जाएगा, 400 मीटर। मतलब आदमी कितनी दूर जा चुका रहेगा, तो 400 मीटर तक जा चुका रहेगा, ठीक है। तो वैसे ही जितने भी क्वेश्चन हैं सब में क्या करना है हमें, जो पहले दिया हुआ हो वो डेटा लिखो, एक डायरेक्शन को पॉजिटिव दूसरे को नेगेटिव मानो, साइन के साथ ये वैल्यू लिखने के बाद ये तीन इक्वेशन आप स्टार्टिंग में सामने चाहो तो लिख सकते हो। इससे ये आइडिया लग जाएगा कि कौन सा इक्वेशन अप्लाई करना है, क्या-क्या दिया हुआ और क्या निकालना है, ठीक है। चलो सेकंड एग्जाम्पल देखते हैं, ठीक है। इसमें आपको बेटा एक डीपीपी भी डिस्क्रिप्शन में रहेगा, आप ये पहले आप वीडियो देख करके आप डिस्क्रिप्शन में जो क्वेश्चन है वो भी सॉल्व कर लेना, ठीक है। सेकंड क्वेश्चन में ये दिया हुआ है कि एक ऑब्जेक्ट है, कोई भी कार मान लो ये, या साइकिल मान लो, ये हमने माना एक साइकिल, ठीक है। ये कितने से जा रहा है, तो ये जा रहा है 10 मीटर पर सेकंड से, ठीक है। सडनली हमने क्या किया, ब्रेक अप्लाई कर दिया, ठीक है, ब्रेक अप्लाई कर दिया, हो सकता है इसको रुकना हो, ठीक है, ब्रेक अप्लाई। ब्रेक अप्लाई करने के कारण एक यूनिफॉर्म रिटार्डेशन आ रहा है। सभी को पता है कि अगर ब्रेक हम लोग अप्लाई करेंगे तो वेलोसिटी क्या होती है, डिक्रीज होती है, तो वो एक्सेलरेशन को क्या बोलते हैं, रिटार्डेशन। तो यूनिफॉर्म रिटार्डेशन जो है वो कितना, कितने का प्रोड्यूस हो रहा है, 0.5 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, ठीक है। तो थोड़ी देर बाद ये भी पता है कि ये साइकिल क्या होगा, रुक जाएगा। अगर कंटिन्यू किया हमने ब्रेक अप्लाई करना तो ये थोड़ी देर बाद क्या हुआ, रेस्ट पे आ गया, ठीक है। तो पहले पार्ट में हमें क्या निकालना है, डिस्प्लेसमेंट, कि कितना डिस्प्लेसमेंट हुआ उस साइकिल का, डिस्प्लेसमेंट निकालना है, ठीक है। सेकंड क्या कैलकुलेट करना है कि इफ वेलोसिटी, वेलोसिटी अगर 30 मीटर पर सेकंड होता, वेलोसिटी 30 मीटर पर सेकंड होता 10 मीटर पर सेकंड की जगह पे, तो डिस्प्लेसमेंट कितना होता, रोकने में डिस्प्लेसमेंट कितना होता, ठीक है। तो चलो रेस्ट पे ही आएगा, रोकने में कितना डिस्प्लेसमेंट होगा। फिर से हम लोग क्या करते हैं कि जो भी डेटा दिया हुआ है पहले तो वो लिखते हैं, और एक डायरेक्शन को पॉजिटिव और दूसरे डायरेक्शन को नेगेटिव। पहले पार्ट के लिए देखते हैं हम लोग, ठीक है। ये हमारा साइकिल है, ये इधर कितने से जा रहा है, 10 मीटर पर सेकंड से। थोड़ी देर बाद ये रुक गया, ठीक है, ये जीरो मीटर पर सेकेंड। मैंने बताया था कि अगर रेस्ट पे है तो वेलोसिटी जीरो, ठीक है। इस डायरेक्शन को हमने क्या माना, पॉजिटिव, पीछे वाले डायरेक्शन को नेगेटिव। ये ध्यान रखना, इस पॉजिटिव नेगेटिव मानने का आदत आप शुरू से ही रखना, ठीक है, अदरवाइज बाद में काफ़ी दिक्कत होती है, ठीक है। जो अच्छे क्वेश्चन रहेंगे उस समय आप साइन पुट अगर सही से नहीं करोगे तो आपका आंसर गलत हो जाएगा, ठीक है। क्या क्या दिया हुआ है कि वो 10 मीटर पर सेकेंड से मूव कर रहा है। 10 मीटर पर सेकेंड से मूव कर रहा है मतलब इनिशियल वेलोसिटी क्या है, 10 मीटर पर सेकेंड। हमने ये राइट डायरेक्शन में है इसीलिए क्या लिया, पॉजिटिव। सेकंड फाइनल वेलोसिटी क्या है, तो रेस्ट पे आ गया तो जीरो मीटर पर सेकेंड, ठीक है। इसका डिस्प्लेसमेंट कुछ मान लिया हमने एस। अब एक बात देखो, यूनिफॉर्म रिटार्डेशन है मतलब एक्सेलरेशन का डायरेक्शन किधर होगा, पीछे। तो पीछे के डायरेक्शन को क्या माना हमने, नेगेटिव। तो ए की वैल्यू क्या दे दी है, minus zero point five metre per second square, ठीक है। साइन के साथ पुट करना है अपने को। अब हमें क्या निकालना है, डिस्प्लेसमेंट एस, ठीक है। तो अब एक बात देखो, v दिया है, u दिया हुआ है, a दिया हुआ है, s निकालना है। V u t, इसमें तो s है ही नहीं, v u t ये भी नहीं होगा s, ठीक है। तो क्या लगा सकते हैं, v u और a दिया हुआ है और s निकालना है, ठीक है। तो क्या लिखेंगे, from third equation of motion. जब भी आप स्टार्टिंग में क्वेश्चन सॉल्व करना, आप ये तीनों equation of motion को सामने लिख लेना, ठीक है। उससे फायदा ये होगा, आइडिया लग जाएगा कि कौन सा इक्वेशन अप्लाई करना है, ठीक है। तो क्या लिखते हैं, वी स्क्वायर बराबर U square plus two A S. V कितना, तो जीरो, यू कितना, तो प्लस टेन का square plus two into acceleration को क्या लिखेंगे, तो minus of zero point five और एस हमें कैलकुलेट करना है। इसको इधर लाते हैं तो minus hundred equals to minus one into S. S की वैल्यू किसके बराबर, हंड्रेड मीटर। मतलब वो जब रुकना होगा, जब रुकेगा तो कितना मीटर डिस्प्लेस हो चुका रहेगा, तो हंड्रेड मीटर। कितना मीटर डिस्प्लेस होगा, हंड्रेड मीटर, ठीक है। नेक्स्ट सेकंड पार्ट में क्या पूछ रहा कि इफ वेलोसिटी जो है वो कितनी हो जाए, थर्टी मीटर पर सेकंड हो। अगर इनिशियल वेलोसिटी थर्टी मीटर पर सेकंड हो तो वो कितनी देर में रुकेगा, और रिटार्डेशन क्या है, सेम, ठीक है। फिर से वही काम कि u की value plus thirty metre per second, a की value minus zero point five metre per second square और फाइनल वेलोसिटी जीरो, और निकालना क्या है, s।
ठीक है ना, निकालना क्या है, एस। तो बस लो भैया, यहाँ से फिर से कौन सा इक्वेशन लगाएँगे, थर्ड इक्वेशन। तो v square equals to U square plus two A S. Final velocity कितनी है, जीरो। यू स्क्वायर यानी 930 का square plus two into zero point five into कितना, एस। यहाँ से सॉल्व करेंगे एस की वैल्यू किसके बराबर, 900 मीटर। यानी अगर उसकी वेलोसिटी 10 मीटर पर सेकेंड हुई तो वो कितनी दूर जा करके रुकेगा, 900। थर्ड क्वेश्चन देखते हैं हम लोग, ठीक है। इसमें ये बोल रखा है कि एक बुलेट है, ठीक है, ये रहा एक बुलेट, ठीक है, इसकी वेलोसिटी जो है वो 200 मीटर पर सेकेंड से डिक्रीज होकर के 100 मीटर पर सेकेंड हो गई, ठीक है। ये एक ऐसी कोई सीट में, यहाँ पे लिख लेते हैं इसको, ये जैसे ही बुलेट जो है ये कोई एक थिक सीट है, इसमें जैसे ही एंटर होना शुरू हो रहा है, ठीक है, तो 10 सेंटीमीटर जैसे ही एंटर हो रहा है, यहाँ से 10 सेंटीमीटर जैसे ही ये एंटर हुआ, तो एंटर होते समय इसकी वेलोसिटी 200 मीटर पर सेकेंड, और जब 10 सेंटीमीटर वो एंटर हो गया तो उस समय वेलोसिटी कितनी है, 100 मीटर पर सेकेंड, ठीक है। स्टार्टिंग में कितनी है, 200 मीटर पर सेकेंड, और जैसे ही एंटर हुआ यहाँ पे पहुँचा तो वेलोसिटी कितनी, टेन हंड्रेड मीटर पर सेकेंड। तो हमें रिटार्डेशन की वैल्यू निकालनी है। क्या निकालना है, रिटार्डेशन। ये मान के चलना है कि रिटार्डेशन जो है वो कैसा है, यूनिफॉर्म है, ठीक है। तो चलो देख लेते हैं कि क्या क्या दिया हुआ है। तो एक काम करते हैं, ये मान लो पॉजिटिव इस डायरेक्शन को और पीछे के डायरेक्शन को नेगेटिव, ठीक है। तो चलो भाई क्या क्या दे रखा है इसमें निकालते हैं। जब एंटर हो रहा है तो उस समय वेलोसिटी कितनी है, 200 मीटर पर सेकेंड, यानी हमें u की वैल्यू दे रखी है। इनिशियल वेलोसिटी कितनी है, 200 मीटर पर सेकेंड, तो u कितना आ जाएगा, 200 मीटर पर सेकेंड। और जब 10 सेंटीमीटर अंदर चला गया तो उस समय की वेलोसिटी क्या है, फाइनल, तो कितना है वो, 100 मीटर पर सेकेंड, ठीक है। अब एक बात देखो, कितना डिस्टेंस ट्रैवल किया उसने, कितना डिस्प्लेसमेंट हुआ, 10 सेंटीमीटर। 10 सेंटीमीटर किस डायरेक्शन में गया, राइट डायरेक्शन में, ठीक है भाई। तो हमें क्या निकालना, रिटार्डेशन, तो ए की वैल्यू निकालनी। फिर से देखो u दिया है, v दिया हुआ है, s दिया हुआ है, क्या निकालना है, a। तो कौन सा equation, third, u v s, a निकालना। तो चलो भाई ये क्या बोल रखा है, from third equation of motion, from third equation of motion, third equation of motion से क्या देखेंगे, तो v square equals to U square plus two A S. अब ये एक्सेलरेशन का डायरेक्शन किधर है ये हमें नहीं पता, तो हम उसकी सा-, उसका साइन भी नहीं पुट करेंगे, ठीक है। तो चलो we square ले लिया, we square कितना हो गया, 100 का स्क्वायर, ठीक है। यू कितना, तो 200, तो क्या लिखेंगे, 200 का स्क्वायर प्लस टू ए निकालना है अपने को, और वो कितना डिस्टेंस ट्रैवल किया, तो 10 सेंटीमीटर। एक बात ध्यान रखना कि ये मीटर में है, ये भी किसमें होना चाहिए, मीटर पर सेकंड में। तो ये कितना, 10 अपॉन 100, यही आएगा। चलो भाई यहाँ से हमने क्या सॉल्व कर लिया, तो A one two three four minus इसको इधर ले आएँगे तो ये कितना होगा, 4 के ऊपर कितना, 4 जीरो ये रहा, और इक्वल्स टू ये कितना रहा, तो ए बाई टू से ये कितना times five, A by five, ठीक है। यहाँ से हम लोग क्या लिख सकते हैं, तो minus thirty thousand into five equals to A, ये आएगा। तो एक्सेलरेशन की वैल्यू किसके बराबर, तो minus one fifty thousand metre per second square. ये माइनस साइन क्यों आया, यानी जो एक्सेलरेशन है वो अपोजिट डायरेक्शन में, ठीक है, अपोजिट डायरेक्शन में मतलब ये क्या शो कर रहा है कि रिटार्डेशन है, और सवाल में भी क्या पूछा था, रिटार्डेशन। तो जो भी अननोन हो आप उसकी वैल्यू साइन के साथ मत, मत पुट करना, अपने आप वो साइन के साथ आ जाएगा। चलिए नेक्स्ट हम लोग देखते हैं फोर्थ क्वेश्चन। थोड़ा सा अपना क्वेश्चन का लेवल हम लोग बढ़ाते हैं, क्योंकि अब तो डायरेक्ट ये था कि फॉर्मूला अप्लाई कैसे करेंगे, वो उस टाइप के क्वेश्चन थे, कौन सा फॉर्मूला अप्लाई करना है ये चीज़ हमने देखा। अब थोड़े ठीक क्वेश्चन देखते हैं, ठीक है। क्वेश्चन ये बोल रखा है, ठीक है, कि एक बॉडी है, ठीक है, ठीक है, तो ये क्वेश्चन देखते हैं कि वेलोसिटी ऑफ अ बॉडी, ठीक है, velocity of body becomes 30 metre per second, becomes 30 metre per second in 2 second, ठीक है, and 60 metre per second in 4 second. 4 second में उसकी वेलोसिटी कितनी हो जा रही है, 60 metre per second. Then find initial velocity, then find initial velocity. अब ये थोड़ा सा ठीक क्वेश्चन है, ठीक है, फाइंड इनिशियल वेलोसिटी। हमें क्या मानना है कि एक्सेलरेशन जो है वो कैसा मानना है, कांस्टेंट। एक्सेलरेशन कैसा मानना है, कांस्टेंट, ठीक है। तो चलिए ये बोल रखा है, पहले आप जो भी अब इस तरीके का स्टेटमेंट वाला जो क्वेश्चन रहता है आप उसमें सबसे पहले डायग्राम बनाओगे, ठीक है। तो चलो यहाँ से देखते हैं इसको।
तो मान लो कि ये ये क्या बोल रखा है कि एक बॉडी की वेलोसिटी दो सेकंड बाद कितनी हो रही है? थर्टी मीटर पर सेकंड और चार सेकंड के बाद सिक्सटी मीटर पर सेकंड। तो मान लिया पहले कि t equals to zero पे जो वेलोसिटी होती है वही क्या होता है? इनिशियल वेलोसिटी। तो ये लो भाई, इसकी वेलोसिटी क्या मान लेते हैं? U। तो उसकी इनिशियल वेलोसिटी क्या है? U। दो सेकंड पे उसकी वेलोसिटी हमने दे रखी है, t equals to two second पे वेलोसिटी कितनी है? तो थर्टी मीटर पर सेकेंड, ठीक है। चार सेकंड पे भी दे रखा है, चार सेकंड पे velocity t equals to four second कितनी है? सिक्सटी मीटर पर सेकेंड। ध्यान रखना, अगर आपने प्रॉपरली डायग्राम बना लिया तो आपका आधा क्वेश्चन वहीं पे सॉल्व हो जाता है, ठीक है। अगर आप डायग्राम नहीं बना पा रहे हो, अगर डायरेक्ट प्रोसीड कर रहे हो तो कुछ क्वेश्चन हो जाएंगे, लेकिन अगर अच्छे क्वेश्चन है तो विदाउट डायग्राम आप सॉल्व नहीं कर पाओगे, ठीक है। तो फिजिक्स में आप आदत यही बनाओ कि आप डायग्राम तो हर एक क्वेश्चन का बनाओ, ठीक है। तो चलो यहाँ से देखते हैं कि जीरो पे वेलोसिटी क्या है? यू. दो सेकंड पे थर्टी मीटर पर पर सेकंड और चार सेकंड पे कितना है? सिक्सटी मीटर पर सेकंड, ठीक है भाई। एक्सेलरेशन कांस्टेंट है तो लेट एक्सेलरेशन, ठीक है, एक्सेलरेशन मान लेते हैं कितना, एक्सेलरेशन इक्वल्स टू ए। ये एक्सेलरेशन यहाँ भी है और यही एक्सेलरेशन यहाँ भी है, ठीक है भाई। चलो देख लेते हैं। तो अब एक बार देखते हैं, चलो यहाँ से देखते हैं हम लोग। तो पहले पार्ट, इस मोशन को हम लोग क्या करेंगे, दो पार्ट में डिवाइड कर देंगे, एक फर्स्ट और एक सेकंड। तो फॉर फर्स्ट पार्ट अगर देखें, फॉर फर्स्ट पार्ट, तो फर्स्ट पार्ट के लिए क्या क्या दे रखा है, कौन सा इक्वेशन अप्लाई करेंगे, तो वो एक बार अप्लाई करते हैं। फर्स्ट पार्ट के लिए u की वैल्यू हमने क्या मान रखी है, u। टाइम कितना दे रखा है, दो सेकेंड, ठीक है। ये हम लोग मान लेते हैं इस डायरेक्शन को पॉजिटिव और पीछे वाले डायरेक्शन को नेगेटिव, ठीक है। फाइनल वेलोसिटी कितनी है, तो 30 मीटर पर सेकेंड। हमने एक्सेलरेशन क्या मान रखा है, ए। तो अगर फर्स्ट पार्ट के लिए कौन सा इक्वेशन लिख सकते हैं, तो चलो पहला इक्वेशन लिख लेते हैं, क्योंकि बात हो रही है एक्सेलरेशन और वेलोसिटी की, ठीक है। किसकी बात हो रही है, एक्सेलरेशन और वेलोसिटी की। हमें डिस्प्लेसमेंट के बारे में कुछ नहीं देखना, तो हम इन दोनों की इक्वेशन के बारे में सोचेंगे भी नहीं, यही इक्वेशन अप्लाई करते हैं। तो अप्लाई करते हैं तो v बराबर क्या लिखते हैं, u प्लस ए टी, ठीक है। V बराबर u प्लस ए टी यानी 30 इक्वल्स टू u कितना नहीं पता भाई, तो यही तो निकालना, और एक्सेलरेशन तो a और टाइम कितना तो 2, तो a इंटू टू। तो ये पहला इक्वेशन आ गया 30 equals to u plus two A, ये इक्वेशन क्या हो गया वन, ठीक है। अब देखते हैं सेकंड पार्ट के लिए, ठीक है। चलो भाई सेकंड पार्ट के लिए देख लेते हैं। फॉर सेकेंड पार्ट, सेकेंड पार्ट के लिए अगर देखें तो क्या क्या दे रखा है, तो सेकेंड पार्ट में मोशन स्टार्ट यहाँ से हो रहा है और खत्म यहाँ पे हो रहा है। तो इनिशियल वेलोसिटी 30, फाइनल 60। तो इनिशियल वेलोसिटी भाई कितना है, 30 मीटर पर सेकेंड, सारी वैल्यू पॉजिटिव है भाई। फाइनल वेलोसिटी 60 मीटर पर सेकेंड, ठीक है। एक्सेलरेशन नहीं पता। टाइम इंटरवल, मैंने एक बात ध्यान रखो, बोला था कि ये जितने भी जगह पे टाइम आया है वो क्या एक टाइम इंटरवल है। क्या है वो? टाइम इंटरवल है। तो इस सेकंड पार्ट में जो टाइम है वो 2 से 4 हुआ है, तो टाइम इंटरवल 2 सेकेंड। टाइम इंटरवल कितना हुआ? 2 सेकेंड। तो हम लोग टाइम की वैल्यू कितनी लिख देंगे? 2 सेकेंड। ध्यान रखना क्यों लिख रहे हैं, 4 माइनस टू, ठीक है। टाइम इंटरवल आता है, जो भी है टाइम इंटरवल है। यहाँ एक्सेलरेशन निकालना है तो अब एक बार देख लो कौन सा इक्वेशन, सभी को आइडिया लग गया होगा। पहला तो v बराबर u प्लस ए टी अगर करें तो क्या आएगा, 60 equals to thirty plus A into two, यही आएगा। तो चलो भाई 60 माइनस थर्टी कितना आएगा, 30 upon two equals to A. Acceleration कितना, 50 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। एक्सेलरेशन तो निकल गया, बस अब यहाँ पे पुट कर दो एक्सेलरेशन, इनिशियल वेलोसिटी मिल जाएगी। तो from equation one, from equation 1, ठीक है, क्या लिखेंगे, तो 30 equals to u plus two into fifteen, ये देखो ये पूरा u कितना, 0, कितना हो जाएगा u, 0। यानी इनिशियली जो ऑब्जेक्ट जो था वो कैसा था, रेस्ट पे था, ठीक है। थोड़ा सा अच्छा क्वेश्चन देखते हैं, ठीक है, ये भी थोड़ा अच्छा क्वेश्चन है कि वेलोसिटी ऑफ, ठीक है, वेलोसिटी ऑफ मूविंग ऑब्जेक्ट, ठीक है, मूविंग ऑब्जेक्ट, ठीक है, की velocity at time T naught, at time T naught is 10 metre per second. थोड़ा सा डरावना क्वेश्चन लगेगा लेकिन है आसान, ठीक है। टी नॉट टाइम पे उसकी वेलोसिटी क्या है, 10 मीटर पर सेकेंड। फिर 5 second later its velocity is 20 metre per second, ten, 20 metre per second. तो हमें क्या निकालना है कि velocity of object, velocity of object at t equals to 3 second later T naught, ठीक है।
टी नॉट से तीन सेकेंड के बाद वेलोसिटी क्या है। अब चलो यहाँ से पहले इसका डायग्राम बनाते हैं हम लोग। पहले जैसे ही डायग्राम बनाएँगे क्वेश्चन एकदम क्लियर हो जाएगा, आसान हो जाएगा, ठीक है। तो चलो ये बोल रखा है कि पार्टिकल है जिसकी इनिशियल वेलोसिटी हमें नहीं पता है, कुछ मान लिया। इनिशियल वेलोसिटी कब होगा? T इक्वल्स टू जीरो पे, ठीक है। दूसरा t equals to T naught पे जो है वेलोसिटी कितनी है? 10 मीटर पर सेकेंड, ठीक है। T equals to T naught पे, इससे टी नॉट टाइम के बाद वेलोसिटी क्या है? 10 मीटर पर सेकेंड। इससे, इस वाले टाइम से पाँच सेकेंड के बाद वेलोसिटी कितनी है भाई? 20 मीटर पर सेकेंड। यानी ये टाइम कितना है? ये तो वेलोसिटी 20 मीटर पर सेकेंड। यहाँ से यहाँ तक का टाइम इंटरवल क्या है? फाइव। तो ये टाइम कितना होगा? तो T naught plus five second, ठीक है भाई। तो हमें t इक्वल्स टू इससे तीन सेकेंड के बाद यानी t equals to T naught plus three second पे वेलोसिटी कैलकुलेट करनी है। क्वेश्चन समझ आया सभी को? वो t इक्वल्स टू जीरो पे कुछ इनिशियल वेलोसिटी u से मूव कर रहा है, पता नहीं क्या किस वेलोसिटी से। T equals to T naught time पे वेलोसिटी 10 मीटर पर सेकेंड और T naught plus five second पे 20, और हमें वेलोसिटी कब निकालनी है? इससे तीन सेकेंड के बाद, यानी टाइम क्या हुआ? तो T naught plus three second, ठीक है। तो एक काम करते हैं, पहले इस पार्ट को डील करते हैं। एक्सेलरेशन क्या है? कांस्टेंट। एक्सेलरेशन क्या है? कांस्टेंट। मान लिया हमने कितना? ए, ठीक है भाई। तो चलो यहाँ से ये पार्ट हो गया और उसके बाद एक बार हम लोग लगाएँगे इस वाले पार्ट के लिए, ठीक है। ये मान लेते ए, इसको बी और इसको सी, ठीक है। तो अगर ए बी पार्ट के लिए हम लोग लगाएँ तो for A B, for part A B, अगर ए बी पार्ट की बात करें, ठीक है, तो क्या देखेंगे हम लोग? ए बी पार्ट के लिए अगर देखें तो क्या होगा कि इस ए बी पार्ट के लिए ये इनिशियल वेलोसिटी और ये फाइनल वेलोसिटी, तो यू कितना? 10 मीटर पर सेकेंड, ठीक है। इसको मान लेते हैं इधर पॉजिटिव पीछे नेगेटिव, तो ये इधर की तरफ है प्लस टेन। एक्सेलरेशन भाई पता नहीं। यहाँ की वेलोसिटी तो 20 मीटर पर सेकेंड ये मान लिया हमने। फाइनल वेलोसिटी है ए बी के लिए, क्योंकि टी इक्वल्स लास्ट टाइम पे। टाइम कितना हुआ? तो टाइम हम लोग कौन सा लिखेंगे? टाइम इंटरवल। कौन सा लिखेंगे? टाइम इंटरवल। ये टी नॉट, ये T naught plus five, time interval five second. Time interval कितना? तो T naught plus five minus T naught कितना हो जाएगा? Five second. एक्सेलरेशन निकाल लेते हैं भाई।
जब एक्सेलरेशन निकालेंगे तो कौन सा इक्वेशन, वी यू टी दिया हुआ है, ए, तो क्या लगाएंगे, v बराबर u plus A T, twenty equals to ten plus A into five, कितना हो जाएगा, twenty minus ten, ten divided by five equals to A, कितना हो जाएगा, टू मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, ठीक है। चलो अब ये बोल रखा है, अभी अब हम लोग आते हैं पार्ट किसके लिए, एसी के लिए, फॉर एसी। अब एक बात देखो, फॉर एसी अगर देखें तो ये इनिशियल वेलोसिटी और ये फाइनल वेलोसिटी, तो u कितना, तो 10 मीटर पर सेकेंड, v कितना नहीं पता, v हमें कैलकुलेट करना है कि t equals to T naught plus three, मतलब इससे 3 सेकेंड के बाद वेलोसिटी क्या होगी, ठीक है। अब एक बात देखो, एक्सेलरेशन कांस्टेंट है तो यही एक्सेलरेशन इसके लिए भी होगा, तो एक्सेलरेशन a कितना हो गया, तो 2 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, ठीक है। टाइम कितना, तो ये टी नॉट प्लस थ्री, ये टी नॉट, तो ये टाइम इंटरवल 3 सेकेंड। फिर से कौन सा इक्वेशन, यही अप्लाई करेंगे तो v बराबर u प्लस ए टी, ठीक है। V की वैल्यू निकालनी है, u 10, a कितना 2, टाइम कितना 3, कितना हो जाएगा 16 मीटर पर सेकेंड, ठीक है। यहाँ पे वेलोसिटी कितनी है, 16 मीटर पर सेकेंड। नेक्स्ट एक और क्वेश्चन देखते हैं, ठीक है। एक और याद होगा आप लोगों, जैसे मान लो क्वेश्चन ये बोल रखा है कि ये एक बॉडी है, वो starts from rest, starts from rest with acceleration, with acceleration a equals to 5 metre per second square. एक बॉडी है जो कि रेस्ट से स्टार्ट कर रहा है, किस एक्सेलरेशन से, 5 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, ठीक है। हमें निकालना है कि displacement in tenth second, displacement in tenth second, कि बॉडी जो है वो कितना डिस्प्लेस हुई टेंथ सेकेंड में, ठीक है। तो चलो देखते हैं, तो पहले डायग्राम बना लेते हैं, ठीक है। डायग्राम में क्या दे रखा है कि इनिशियल वेलोसिटी क्या है, रेस्ट से स्टार्ट हो रहा है, यानी इनिशियल वेलोसिटी 0, सभी को पता है। एक्सेलरेशन दे रखा है a इक्वल्स टू, अगर इसको पॉजिटिव लेते हैं और इसको नेगेटिव लेते हैं तो a equals to 5 metre पर सेकेंड स्क्वायर, यही दे रखा है। हमें क्या निकालना है, टेंथ सेकेंड का डिस्प्लेसमेंट। टेंथ सेकेंड के डिस्प्लेसमेंट का क्या मतलब हुआ कि जहां नाइन्थ सेकेंड खत्म हुआ, ठीक है, यानी सपोज 9 सेकेंड में अगर वो यहाँ तक गया, t equals to 9 second में यहाँ गया, ठीक है, और 10 सेकेंड में अगर उसका डिस्प्लेसमेंट ये है, ठीक है, t equals to ten second में। तो ये जो डिस्प्लेसमेंट हुआ वो कौन से टाइम में डिस्प्लेसमेंट हुआ, S displacement in tenth second, ठीक है। तो इसको, इसके लिए फॉर्मूला हमने क्या देखा था कि S N nth equals to U plus A by two into two N minus one. U कितना, जी जीरो, ए कितना five, five by two into two into कितना, तो टेन माइनस वन, ये आएगा। तो कितना हो जाएगा, तो five by two into twenty minus one nineteen, तो कितना हो जाएगा ninety five by two metre. तो कितना डिस्प्लेस हुआ वो, ninety five by two metre, ठीक है। तो अगर एन सेकेंड का डिस्प्लेसमेंट हो, कल भी ये बताया था पिछले लेक्चर में तो कि कैसे सॉल्व करना है, कैसे पुट करना है, तो ये हो गया। तो चलो एक आखिरी सवाल देख लेते हैं, ठीक है। उसके बाद आप ये एप्लीकेशन आ गया सारे इक्वेशंस का कि कैसे अप्लाई करेंगे, ठीक है। इसके बाद आपके डिस्क्रिप्शन में एक डी लिंक दिया हुआ है, डीपीपी दिया हुआ है, आप एक बार जा करके सॉल्व करना उसको, ठीक है। तो लास्ट क्वेश्चन क्या बोल रखा है कि एक ये कार है, ठीक है, ये रहा कार, ये कितने से जा रहा है, 50 मीटर पर सेकेंड से। एक दूसरा कार है जो कि कितने से जा रहा है, 30 मीटर पर सेकेंड से। इनके बीच का डिस्टेंस कितना है, तो 100 मीटर, ठीक है। हमें ये निकालना है कि ये टाइम, ये दोनों एक ही टाइम पे स्टार्ट हो रहे हैं। मान लो एक कार ए हो गया और ये दूसरा कार बी हो गया, both starts at same time, both starts at same time. दोनों जो कार हैं वो क्या है, सेम टाइम पे स्टार्ट हो रहे हैं, ठीक है। तो हमें वो टाइम निकालना है जब when A will catch B, A will catch B, ठीक है। वो टाइम जब ए जो है वो बी को कैच कर लेगा, मतलब बी को ओवरटेक करने की कंडीशन में होगा, ठीक है। तो चलो देखते हैं इस तरीके के क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करते हैं। तो मान लिया कि ये एक कार ए है, ये कितने से जा रहा है, 50 मीटर पर सेकेंड से। ये भाई कांस्टेंट स्पीड से जा रहा है, क्या हो रहा है, कांस्टेंट स्पीड से जा रहा है। और दूसरा कार बी हमने माना यहाँ पे है, ठीक है। थोड़ा सा ये डिस्टेंस हम लोग कम मानते हैं, 30 मीटर पर सेकेंड। ये कितना डिस्टेंस माना हमने, 100 मीटर, ठीक है। जब कार ए ओवरटेक करेगा कार बी को तो दोनों एक ही जगह होंगे, ऑब्वियसली ये ऐसे चलना शुरू करेगा, ऐसे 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 एक जगह आएगा। तो ये क्या होगा कि कार जब ओवरटेक करेंगे तो उस समय मान लिया कि ये दोनों कार कहाँ पे हैं, यहाँ पे, ये कार ए है और ये कार बी है, ठीक है, ये कितने जा रहा होगा? 50, और ये 30 मीटर पर सेकेंड, ठीक है। तो मान लो दोनों जैसे ही स्टार्ट हुए तो टी टाइम के बाद इनने ओवरटेक कर लिया। तो टी टाइम में जो ए चलेगा वो यहाँ से यहाँ तक, यानी डिस्प्लेसमेंट ऑफ ए, ऑब्वियसली जब अगर ओवरटेक करेगा तो यहाँ से यहाँ तक, और बी कहाँ से कहाँ तक, तो यहाँ से लेके यहाँ तक, ठीक है। तो कांस्टेंट स्पीड से जा रहा है, तो कांस्टेंट स्पीड से जा रहा है तो एस ए इक्वल्स टू, हमें पता है कि स्पीड इक्वल्स टू क्या होता है, डिस्टेंस अपॉन टाइम, यही होता है डिस्टेंस अपॉन टाइम। तो क्या लिख सकते हैं, distance equals to speed into time. तो एस ए जो है वही डिस्प्लेसमेंट भी हुआ होगा क्योंकि स्ट्रेट लाइन पाथ पे मूव कर रहे हैं। तो एस ए जो आएगा वो कितना, तो 50 इंटू मान लेते हैं कितने टाइम में वो ओवरटेक किया, टी टाइम में, तो S A equals to fifty T. और एस बी इक्वल्स टू यानी बी के द्वारा जो डिस्प्लेसमेंट होगा वो कितना होगा, थर्टी टी, ठीक है। अब एक बात देखो, जो ए होगा वो बी से 100 मीटर ज़्यादा चला होगा, तो क्या लिख सकते हैं, S A minus S B equals to hundred metre, तो कितना fifty T minus thirty T equals to hundred. यहाँ से कितना आएगा, twenty T equals to hundred metre, यानी T equals to five second, यानी 5 सेकेंड पे जो कार ए होगा वो कार बी को ओवरटेक कर लेगा, ठीक है। तो ये था अपना जो एप्लीकेशन कुछ एक क्वेश्चन का लेकर के हमने देख लिया, ठीक है। डीपीपी आपको एक मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में, आप वो सॉल्व करना, ठीक है। उसमें भी मैंने लेवल वाइज क्वेश्चन आपको डाल रखे हैं, ठीक है। Thank you.